नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सामरिक रूप से महत्वपूर्ण सभी मौसम में खुली रहने वाली अटल सुरंग का शनिवार को हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में उद्घाटन करेंगे। इस सुरंग के कारण मनाली और लेह के बीच की दूरी 46 किलोमीटर कम हो जाएगी और यात्रा का समय भी चार से पाँच घंटा कम हो जाएगा। अधिकारियों ने बताया कि लाहौल स्पीति के सिसु में उद्घाटन समारोह के बाद मोदी सोलांग घाटी में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में हिस्सा भी लेंगे। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद होंगे। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार चार जिलों में वज्रपात के साथ वर्षा की चेतावनी जारी की गई है। इस दौरान हल्के दर्ज के मेघ गरज की बात कही गई है। विभाग ने चेतावनी जारी किया है कि चतरा, लातेहार, रामगढ़ तथा हजारीबाग में मेघ गरजेंगे। इसे देखते हुए लोग अपने घरों से बाहर न निकले। सभी लोग सतर्क और सावधान रहें। शिक्षा मंत्री के स्वस्थ होने के लिए पारा शिक्षकों ने किया हवन। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना को लेकर पारा शिक्षकों ने शुक्रवार को गांधी जयंती के अवसर पर जिलों एवं प्रखंड में हवन कार्यक्रम आयोजित किया। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर पारा शिक्षकों ने ईश्वर से प्रार्थना की कि शिक्षा मंत्री जल्द स्वस्थ हो एवं राज्य की शिक्षा व्यवस्था को गति प्रदान करे। बता दें कि जगरनाथ महतो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और इनका इलाज मेडिका में चल रहा है। झारखंड में 736 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से 30, चतरा से तीन, देवघर तेईस, धनबाद पच्चीस, दुमका पाँच, पूर्वी सिंहभूम सड़सठ, गढ़वा पच्चीस, गिरिडीह बारह, गोड्डा ग्यारह, गुमला इक्कीस, हजारीबाग छत्तीस, जामताड़ा चार, खूंटी बारह, कोडरमा तेरह, लातेहार सत्रह, लोहरदगा एक, पाकुड़ सत्रह, पलामू ग्यारह, रामगढ़ बारह, रांची तीन सौ छः, साहेबगंज चौदह, सरायकेला खरसावां उनचालीस, सिमडेगा नौ, पश्चिमी सिंहभूम से तेईस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पचासी हजार चार सौ है, जबकि तिहत्तर हजार चार सौ अट्ठाईस लोग स्वस्थ हुए और सात सौ उनतीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौंसठ लाख इकहत्तर हजार सात सौ चौंतीस है, जबकि चौवन लाख चौबीस हजार नौ सौ तैंतालीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख आठ सौ तिहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस उनासी हजार छः सौ तिरासी मिले हैं, जबकि छिहत्तर हजार दो सौ पाँच लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में शुक्रवार को आठ की मौत हुई है, जो रांची तथा पूर्वी सिंहभूम से तीन तीन, जबकि धनबाद और पलामू से एक एक मरीज की मौत हुई है। शुक्रवार को नौ सौ सड़सठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। स्वस्थ मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो चौदह, देवघर चौवालीस, धनबाद तिरसठ, दुमका चौबीस, पूर्वी सिंहभूम दो सौ पैंतीस, गढ़वा ग्यारह, गोड्डा तीस, गुमला इक्कीस, हजारीबाग चौंतीस, जामताड़ा दस, खूंटी तीन, लोहरदगा सोलह, पलामू छत्तीस, रामगढ़ सोलह, रांची तीन सौ ग्यारह, साहेबगंज एक, सरायकेला खरसावां चौवन तथा पश्चिमी सिंहभूम से चौवालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड, बिहार और बंगाल के लिए 15 अक्टूबर से शुरू होगी सौ ट्रेनें। झारखंड, बिहार और बंगाल में रहने वाले लोगों के लिए दुर्गा पूजा, दशहरा, दीपावली और छठ पर्व को देखते हुए भारतीय रेलवे ने इन तीन राज्यों को जोड़ने वाली सौ ट्रेनें चलाने का ऐलान कर दिया है। बता दें कि ट्रेनों की संख्या बढ़ भी सकती है। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी वीके यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि त्यौहार के मौसम में भारतीय रेलवे 200 स्पेशल ट्रेनें चलाने जा रही है। उन्होंने कहा कि इनमें से आधे से ज़्यादा ट्रेन बिहार, झारखंड और बंगाल को जोड़ने वाली होगी। पैंतीस हज़ार खेल शिक्षक नियुक्ति पर अंतिम फैसला लेंगे मुख्यमंत्री। खेल एवं व्यायाम में रुचि रखने वाले झारखंड के युवाओं के लिए खुशखबरी है। प्रदेश के सभी स्कूलों में जल्द ही फिजिकल इंस्ट्रक्टर की बहाली की जाएगी। इस संबंध में कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। बता दें कि hemant Soren सरकार को इस पर अंतिम फैसला लेना है। सरकार ने सहमति दे दी तो झारखंड के कम से कम पैंतीस हज़ार युवाओं को सरकारी नौकरी मिलेगी। देवघर से तेरह साइबर क्रिमिनल गिरफ्तार। देवघर जिला अंतर्गत सारवा थाना क्षेत्र के चरघारा गांव और चितरा थाना क्षेत्र के आसनबनी गांव में छापेमारी कर पुलिस ने तेरह साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार किया है। बता दें कि गिरफ्तार इन साइबर क्रिमिनल के पास से सैंतीस मोबाइल सहित अंठावन सिम कार्ड भी जब्त किए गए। एसपी अश्विनी कुमार सिन्हा द्वारा गठित अलग अलग दो टीमों ने साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। झारखंड के शहरी क्षेत्र में पाँच दशमलव तीन प्रतिशत बेरोजगारी घटी। झारखंड के शहरों में महीने भर के अंदर बेरोजगारी पाँच दशमलव तीन फीसदी घटी है। आर्थिक विश्लेषकों के think tank centre for monitoring of Indian economic के सितंबर महीने के आंकड़े से इसका खुलासा हुआ है। इसके मुताबिक अगस्त के अंत में झारखंड के शहरों में उन्नीस दशमलव एक फीसदी बेरोजगारी थी, जो सितंबर के अंत में घटकर तेरह दशमलव आठ फीसदी पर आ गई है। झारखंड में चौरानवे फीसदी महिलाएं करती है घरेलू कार्य। झारखंड में घरेलू कार्यों का पूरा जिम्मा महिलाएं ही उठाती है। अधिसंख्य पुरुष इससे दूर रहते हैं। यहाँ की चौरानवे फीसदी महिलाएं अपने परिवार के सदस्यों के लिए अवैतनिक घरेलू कार्य करती है। इसमें परिवार के सभी सदस्यों के लिए खाना बनाने, बच्चों एवं वृद्धों की देखभाल, साफ सफाई आदि सम्मिलित है। वहीं पुरुषों की बात करें तो तीस फीसदी पुरुष ही घरेलू कार्यों को निपटाने में महिलाओं को सहयोग करती है। केंद्रीय सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा कराए गए एक सर्वे में यह बात सामने आई है। झारखंड में लॉ कॉलेजों की जांच करेगी बार काउंसिल। झारखंड के लॉ कॉलेजों की जांच के लिए बार काउंसिल ऑफ इंडिया की टीम जल्द ही आएगी। यह टीम कॉलेजों की आधारभूत संरचना, पाठ्यक्रम, छात्रों की उपस्थिति, नियमित क्लास और अन्य निर्धारित मानकों की निरीक्षण करेगी। टीम सभी सुविधाओं की जांच के बाद बार काउंसिल ऑफ इंडिया को रिपोर्ट देगी। मानकों का पालन नहीं करने वाले कॉलेजों की मान्यता रद्द भी की जा सकती है।
होल्डिंग व ट्रेड लाइसेंस बनाने का काम 10 दिनों में शुरू। नगर आयुक्त से चेंबर प्रतिनिधियों ने गुरुवार को मुलाकात की। इस दौरान होल्डिंग टैक्स और ट्रेड लाइसेंस को लेकर हो रही समस्याओं पर चर्चा हुई। चेंबर अध्यक्ष कुणाल आजमानी ने बताया कि रांची नगर निगम में एक महीने से कार्य प्रभावित है। ऐसे में नया होल्डिंग नंबर और ट्रेड लाइसेंस बनाने का रिन्यूअल का काम बंद है। नया होल्डिंग टैक्स नहीं बनने से लोग जमीन और फ्लैट रजिस्ट्री नहीं करा पा रहे हैं। बता दें कि ट्रेड लाइसेंस नहीं बनने के कारण व्यापारियों को जीएसटी भरने से लेकर ऑनलाइन कारोबार करने में भी परेशानी हो रही है। हार्ट अटैक से जान बचाएगा स्टेमी इंडिया, कुलकर्णी। झारखंड में हार्ट अटैक के मरीजों को त्वरित चिकित्सा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से सरकार जल्द ही स्टेमी केयर प्रोजेक्ट लागू करने जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने बताया कि हार्ट अटैक के मरीज के लिए एक घंटा का समय गोल्डन आवर होता है। इस एक घंटे में यदि मरीज को इलाज मिल जाए तो नब्बे प्रतिशत मरीज की जान बचाई जा सकती है। बता दें कि इसी उद्देश्य से सरकार राज्य में स्टेमी केयर प्रोजेक्ट लागू करने जा रही है। झारखंड का दूसरा धूम्रपान मुक्त जिला बना बोकारो, रांची पहला। बोकारो जिला को धूम्रपान मुक्त जिला घोषित कर दिया गया है। वरीय पदाधिकारियों ने धूम्रपान मुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया। बता दें कि उपायुक्त ने बताया कि बोकारो को राज्य का दूसरा धूम्रपान मुक्त जिला घोषित किया गया है, जबकि रांची जिला को पहला धूम्रपान मुक्त जिला घोषित कर दिया गया है। बिजली उपभोक्ताओं को राहत। झारखंड राज्य विद्युत नियामक आयोग ने शुक्रवार को बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत दी है। बता दें कि बिजली की दरों में बढ़ोतरी को लेकर शुक्रवार को विद्युत नियामक आयोग घोषणा करने वाला था, लेकिन नियामक आयोग ने दरों में कोई बढ़ोतरी नहीं की है। इसके अलावा कोरोना संकट काल में उपभोक्ताओं को राहत देते हुए मीटर रेट की वसूली बंद करने, डिले पेमेंट सरचार्ज की दर में भी कमी, प्रतिमाह डेढ़ प्रतिशत से घटकर एक प्रतिशत, डिजिटल पेमेंट पर एक प्रतिशत छूट आदि निर्देश दिए हैं। इसके अलावा निर्धारित तिथि से पूर्व पेमेंट पर भी उपभोक्ताओं को एक प्रतिशत की छूट दी जाएगी। गांधी जयंती पर लोहरदगा में शुभारंभ हुआ सबकी योजना सबका विकास। लोहरदगा में 2 अक्टूबर से 31 जनवरी 2021 तक सबकी योजना सबका विकास अभियान चलाया जाना है। इसके आलोक शुक्रवार को अभियान की शुरुआत हुई। इस अभियान के दौरान सभी ग्राम पंचायतों में वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए ग्राम पंचायत विकास योजना का निर्माण करने का आदेश प्राप्त है। मोदी सरकार किसान मजदूर विरोधी सरकार है, रामेश्वर उरांव। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती के अवसर पर शुक्रवार को रांची महानगर कांग्रेस के अध्यक्ष संजय पांडे की अध्यक्षता में मोराबादी स्थित बापू वाटिका के समक्ष मजदूर किसान बचाओ दिवस का आयोजन किया गया।
बता दें कि महात्मा गांधी की प्रतिमा एवं स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री के चित्र पर श्रद्धांजलि स्वरूप माल्यार्पण कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव द्वारा किया गया। उरांव ने कहा कि वर्तमान की मोदी सरकार किसान मजदूर विरोधी सरकार है। पाकुड़ में मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत जॉब कार्ड वितरित। मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत शुक्रवार को महात्मा गांधी की जयंती के अवसर पर नगर भवन पाकुड़ सभागार में शहरी क्षेत्र के चयनित श्रमिकों के बीच सांकेतिक रूप से जॉब कार्ड का वितरण किया गया। बता दें कि मौके पर कार्यपालक पदाधिकारी गंगरा राम ठाकुर मौजूद थे। उल्लेखनीय है कि पिछले दिनों शहरी श्रमिकों के लिए मुख्यमंत्री श्रमिक योजना का शुभारंभ किया गया था। खूंटी उपायुक्त ने सपनों की उड़ान कार्यक्रम छात्रों के बीच किया आयोजित। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय कालामाटी में उपायुक्त शशि रंजन ने सपनों के उड़ान कार्यक्रम के तहत शुक्रवार को छात्राओं के बीच जाकर उन्हें उज्जवल भविष्य की ओर अग्रसर होने के लिए प्रोत्साहित किया। आयोजन में अनुमंडल पदाधिकारी हेमंत सती, जिला योजना पदाधिकारी, भूमि सुधार उप समाहर्ता, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, कार्यपालक पदाधिकारी, नगर पंचायत व एडीएफ भी उपस्थित थे। मंत्री आलमगीर और बादल पत्रलेख करेंगे पाकुड़ व साहेबगंज के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा। कांग्रेस विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम और कृषि मंत्री बादल पत्रलेख 5 अक्टूबर को पाकुड़ व साहेबगंज जिला के दौरा पर रहेंगे। बता दें कि प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता लाल किशोर नाथ शाहदेव ने शुक्रवार को बताया कि पिछले दिनों पाकुड़ और साहेबगंज जिलों में बाढ़ से फसल प्रभावित हुए हैं। मंत्री साहेबगंज जिला के बदरवा प्रखंड एवं पाकुड़ जिला के पाकुड़ प्रखंड का दौरा कर नुकसान का जायजा लेंगे और किसानों से मिलकर उनकी समस्याओं की जानकारी लेंगे। स्कूल खोलने की अनुमति मिले आलोक दुबे। आलोक दुबे ने कहा कि अभिभावकों की अनुमति सहमति के बाद अब स्कूलों को खोलने की अनुमति दी जानी चाहिए। आलोक कुमार दुबे ने शुक्रवार को कहा कि सात महीने से स्कूली बच्चों का पठन पाठन का काम प्रभावित है। स्कूल बंद रहने के कारण बच्चों में पढ़ाई का आकर्षण कम होता जा रहा है और समुचित पढ़ाई और खेल कूद बंद रहने से उनके मानसिक शारीरिक स्थिति पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार के गाइडलाइन के अनुसार राज्य सरकार भी कक्षा छः से बारह तक की कक्षा चलाने की अनुमति प्रदान करे। पाकुड़ का शहद बेचेगी केंद्र सरकार, अर्जुन मुंडा। पाकुड़ के संथाल आदिवासियों की ओर से उत्पादित शहद अब भारत सरकार की एजेंसी बेचेगी। केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने अपने आवास पर आयोजित समारोह में पाकुड़ हनी नाम से ब्रांड को लॉन्च किया है। बता दें कि जनजातीय कार्य मंत्री की संस्था ट्राइफेड अपने शोरूम और ऑनलाइन प्रणाली के जरिए इसकी मार्केटिंग करेगी।
22 अक्टूबर तक डेढ़ करोड़ मानव दिवस रोजगार। ग्रामीण विकास सचिव ने मनरेगा के तहत डेढ़ करोड़ मानव दिवस रोजगार 22 अक्टूबर तक सृजित करने का निर्देश दिया है। उन्होंने राज्य भर के उप विकास आयुक्त को इसके निर्देश दिए हैं। ग्रामीण विकास सचिव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मनरेगा योजनाओं की प्रगति की समीक्षा कर रही थी। बता दें कि ग्रामीण विकास सचिव ने कहा कि अभियान के तहत अधिक से अधिक योजनाओं में कार्य कराते हुए नियमानुसार एमआईएस को पूरा करना है। साहेबगंज में 15 अक्टूबर तक चलेगा जल जीवन मिशन अभियान। जल जीवन मिशन के अंतर्गत जिला के सभी ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से जागरूक किया जा रहा है। बता दें कि यह अभियान 2 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक चलाया जाएगा। झारखंड में लोग अपने कर्म और कर्तव्य से पहचान बनाते हैं, hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि टूर्नामेंट के आयोजन का प्रस्ताव जब रखा गया तो बड़ी दुविधा थी और राज्य समेत पूरे देश वैश्विक महामारी के दौर से गुजर रहा था, लेकिन हुनर को निखारने के लिए पूरी सतर्कता के साथ टूर्नामेंट संपन्न कराने का निर्णय लिया गया। बता दें कि मुख्यमंत्री hemant Soren ने शुक्रवार को जेएससी स्टेडियम में आयोजित carbon Jharkhand T twenty cricket tournament के फाइनल मैच के पुरस्कार वितरण समारोह में कहा कि पूरी टीम के सहयोग से आज टूर्नामेंट का समापन हुआ, जो सुखद है। धन्यवाद। वीडियो को एक लाइक कर हमें आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या झारखंड में स्कूल कॉलेज को खोलना चाहिए या नहीं खोलना चाहिए, और यदि स्कूल कॉलेज को खोलना चाहिए तो किस कक्षा से लेकर किस कक्षा तक के लिए स्कूल खोलना चाहिए। Thank you. इस वीडियो को अपने दोस्तों और सहयोगियों के साथ शेयर कर स्कूल खोलने के बारे में सुझाव दें।